बुद्ध रासी अपनी मित्र रासी सिंग को छोड़ कर उच रासी कन्या में परवेश कर गया है। बुद्ध ग्रह फसलो और वर्सा को प्रोहवित करता है। जोतिश्यों की माने तो बुद्ध ग्रह के कन्या रासी के परवेश करने से दो सब्ताह में मोसम में तेजी से बदला होगा क्योंकि बुद्ध ग्रह की यूती सूर्य से भी होने जा रही है इसलिए बुद्ध ग्रह बलवान रहेंगे इस योग से व्यापार जगत के लिए भी माल खुलते नजर आ रहे हैं पंडित अनिल सर्मा ने बताया कि बुध गरे बलवान होने से आगामी दिनों में व्यापारियों की गतिविदियां तेज होगी प्रदेश में बड़े व्यापारियों को निवेस बड़ेगा बुध गरे मुखेत बुधी, वानिजे, लेखन, आदी के कारक माने जाते हैं अगले 18 दिन बुध अपने कारक विश्यों में मेश, मिथुन, सिंग, कन्या, प्रिस्चकर, धनूरासी के जात्कों को सुब फल परदान करने वाला है इसके अलावा अन्य रासी के जात्कों के लिए अभी सामान्य फल दाई रहेंगे आलाकि मोसम में बदलाव होने से संकर्मन बढ़ेगा और सुबास्ते की परती भी लोगों को सजग रहना पड़ेगा बुद्ध ग्रहें अपनी मित्र रासी सियंक को छोड़कर अपनी उच्च रासी कन्या में प्रवेश कर गए हैं इससे आगे आने वाले दो सप्ताहा में मोसम में काफी बदलाव देखने को मिलेगा